देखिए हिंदी एक ऐसी भाशा है जो जूते हैं हमारे मौरिशिस में हिंदी एक ऐसा काम क्या है जो शायद हम हम रियलाइज नहीं करती हैं वहाँ पर जात पात भाव भेव से उतकर हिंदी ने सब लोगों को एक साथ लगा कर हिंदूस्तानी पहचान दिया है हम सब जाद, पाद, कुछ भी नहीं, जो भी है मौरिश्यस में, हिंडी स्पीकिंग, या माराटी स्पीकिंग, या उर्दू स्पीकिंग, सब हिंडुस्तानी बोलते हैं, तो हिंडी की ये एक पैचान है, जे जूटते हैं, मौरिश्यस में कोई भी नहीं कहते हैं, हाँ हमारी हर एक की कल्चर हैं संस्कृति हैं लेकिन हिंदी बोलने में को सब एक साथ हिंदी बोलते हैं एक देश की शिक्षा मंदरी के नाते आप कुछ ऐसे सल्खा देना चाहिए जिसे हिंदी को और आगबाया जा सकते हैं तो ये एक चीज हमें सोचना है इंडिया में तो हिंदी की पहचान है और यहां पर किंदी लोग परते हैं ऑभलाजिघ लेकिन जो हमारे देश से गि बित्यटिय देशों में है क्या होता है ह। वहां से एक टीम बना सकते हैं अध्यापकों को और वहां से गिर्मित्य देशों को कि बच्चों को हिंदी सेकंड लेंग्विज के तोर पर इसे हम यहां पर आई हुई हैं कितनी प्रोपोजल्स दी हैं देखिए अगर हम अपनी अपनी देशों में रेजयो की कि इस रो इसे इतनी चैनल्स हैं तो हम सब एक साथ एक ऐसे प्रोग्राम बनाएं कि इसकी प्रस्तूति हर एक देश में हो आज टेक्नॉलोजी की एच में हैं तो क्यों नहीं भेज सकते हैं तो हम सब एक साथ हिंदी की प्रचार कर सकते हैं यह ऐसी आइडियार जैसी एक साथ सोचने के ऐसे समेलन यह मौका देते हैं हमने आज फिजी से आयो हुए लोग सुरी नाम से आयो हुए लोग साथ अफरिका से आयो हुए लोग से भेट करके एक साथ एक प्रोग्राम बना सकते हैं अगर हिंदी इतनी जगों में लोगों बोलते हैं, लोगों यूज करते हैं, और हिंदी से इतना प्रेम जो है, तो क्यों इससे उपर नहीं नहीं सकते हैं? क्यों यूनाइटे नेशन्स में हिंदी की स्टेटिस उताने सकते हैं, जरूर कर सकते हैं, और यह समेलन ऐसे डायरेक्शन में, ऐसे लक्ष में ले जा सकते हैं हिंदी को.